नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Government jobs के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, आज फिर से हम आप सभी के लिए लेकर आ गए हैं एक नई गवर्नमेंट वैकेंसी जो कि जारी की गई है Uttarakhand subordinate staff selection commission द्वारा। सो जो कि पूरी तरह से सरकारी संस्था है, उत्तराखंड गवर्नमेंट के अधीन में संस्था आती है, जिसके द्वारा विभिन्न पदों पर वैकेंसीज जारी की गई हैं, जैसा कि assistant agriculture assistant, plant और प्रोटेक्शन ऑफिसर की पोस्टेज है, फूड कॉरपोरेशन ऑफिसर की पोस्टेज हैं और भी कई पदों पर वैकेंसीज जारी की गई, जिसके बारे में हम आपको अपनी इसी वीडियो में बताने जा रहे हैं कि विस्तार पूर्वक कि क्या क्या इसमें विभिन्न प्रकार की योग्यताएँ मांगी गई हैं, जैसा कि शिक्षक योग्यता, शारीरिक योग्यता, वेतन आदि, आयु सीमा और कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। तो वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहना। अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ उसके बेल आइकन ज़रूर दबा देना, ताकि जो भी हम अपने चैनल पर नई गवर्नमेंट वैकेंसी लेकर आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो स्टार्ट। सबसे पहले ले जाते हैं आपको इनके ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट पे, यानी कि विज्ञापन पे, जो कि इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी किया गया है। फिर आपको आगे बताएंगे कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है और कैसे एडवर्टाइजमेंट इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करना है। तो वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहना। सो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा यह जो जारी किया गया है, एक अक्टूबर को यह जारी किया गया। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट नंबर यानी कि विज्ञापन संख्या है जो अड़तीस ऑब्लिक उत्तराखंड से चा ऑब्लिक ट्वेंटी ट्वेंटी वन है। सो एडवर्टाइजमेंट हम नंबर हम आपको इसीलिए बताते हैं क्योंकि बहुत सी बार ऐसा होता है कि आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में एडवर्टाइजमेंट नंबर फिलअप करना पड़ता है कि किस एडवर्टाइजमेंट नंबर की वैकेंसीज के लिए आप इसके लिए आवेदन कर रहे हो। सो जो चयन है तो विज्ञापन है पशुपालन विभाग के अंतर्गत चारा सहायक ग्रुप टू के रिक्त तीन पदों एवं चारा सहायक ग्रुप तीन के रिक्त दो पदों एवं उद्यान विभाग के अंतर्गत खाद्य प्रसंस्करण शाखा वर्ग दो के रिक्त एक पद, डेयरी विकास विभाग के अंतर्गत वरिष्ठ दुग्ध निरीक्षक के रिक्त तीन पद, कृषि विभाग के अंतर्गत सहायक कृषि अधिकारी वर्ग तीन के रिक्त एक सौ अट्ठासी पदों, उद्यान विभाग के अंतर्गत उद्यान विकास शाखा वर्ग दो के रिक्त छब्बीस पदों, सहायक मशरूम विकास अधिकारी के रिक्त तीन पदों, सहायक पौध संरक्षा अधिकारी मधु विकास निरीक्षक के दो पदों, सहायक परीक्षण अधिकारी उद्यान विज्ञान के रिक्त तीन पदों, सहायक परीक्षण अधिकारी वनस्पति विज्ञान के रिक्त तीन पदों, मशरूम पर्यवेक्षक के रिक्त चार पदों, प्रयोगशाला सहायक वनस्पति विज्ञान के रिक्त चार पदों, औद्यानिक विकास शाखा वर्ग तीन पशुसेवक के रिक्त एक सौ इक्यासी पदों अर्थात कुल चार सौ तेईस रिक्त पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु विज्ञापन। जो विज्ञापन जारी करने की जो तिथि है एक अक्टूबर के एडवर्टाइजमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है और जो ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभ जो तिथि होगी वो चार पाँच अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो जाएगा, जो कि लास्ट डेट रहेगी ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि जो है वो 18 नवंबर तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। दोस्तों बहुत ही कम टाइम में बहुत ही बढ़िया वैकेंसी जारी की गई है। सो जो भी इसके लिए आवेदन करने के इच्छुक हैं जल्दी से जाके आवेदन कर दे, बहुत ही कम टाइम इसके लिए बता बचा है। सो कोशिश करें कि लास्ट डेट से पहले आवेदन करते हैं। लास्ट डेट वाले दिन मोस्टली साइट चांसेस होंगे कि साइट बिजी आएगी, तो कोशिश करें कि लास्ट डेट से पहले आप इसके लिए आवेदन कर दें। जो परीक्षा शुल्क रहने वाली नेट बैंकिंग डेबिट कार्ड के द्वारा आपको ये जमा करना है, जो कि 20 नवंबर तक आप इसके लिए जमा कर सकते हो। जो लिखित परीक्षा आपकी होगी मार्च 2022 में कंडक्ट करवाई जाएगी। सो अपने आयोग द्वारा O T P one time register को रजिस्ट्रेशन को अनिवार्य कर दिया गया है। जिन अभ्यर्थियों द्वारा ओ टी आर प्रोफाइल नहीं भरे गए हैं उन्हें आवेदन पत्र भरने के पूर्व ओ टी आर भरना अनिवार्य है। ओ टी आर में भरी गई जानकारी या डाटा आवेदन पत्र का भाग बनेगा। उक्त आवेदन पत्र भरने के पूर्व ओ टी आर को अत्यंत सावधानी पूर्वक भरें। आवेदन पत्र भरने के पूर्व ओ टी आर की जानकारी को ओ टी आर के एडिट विकल्प में जाकर संशोधित कर लें। हर इस हर प्रकार के ऋणात्मक ओ टी आर होने पर आवेदक पत्र भरना प्रारंभ करें। आवेदन पत्र भर जाने पर सबमिट बटन पर क्लिक करके उपरांत इसके आवेदन पत्र के लिए ओ टी आर से संशोधन संभव नहीं होगा। त्रुटिपूर्ण ओ टी आर तथा त्रुटिपूर्ण आवेदन पत्र के कारण अभिलेख सत्यापन के समर्थ अभ्यर्थी निरस्त कर दिया जा, जा सकता है। ओ टी आर भरने में सहायता के लिए टोल फ्री नंबर आपको दिए हुए हैं, जिस पे आप कॉल करके आप अपनी कोई भी अगर आपको समस्या आ रही है, कोई भी परेशानी आ रही है फॉर्म भरने में, ओ टी आर भरने में, तो आपको नंबर पे आप कॉल करके अपनी समस्या दूर कर सकते हो। और आयोग की आपको ईमेल आईडी पे आप मेल भी सेंड कर सकते सकते हो, जो कि ईमेल आईडी यानी कि चयन आयोग at rate Gmail dot पर डॉट कॉम पर आप इसे मेल सेंड कर सकते हो। उपरोक्त अभ्यर्थियों के चयन हेतु तो अभ्यर्थी द्वारा अभिलेखों की वस्तुनिष्ठ प्रकार की ऑफलाइन अथवा ऑनलाइन परीक्षा आयोजित कराई जा सकती है। प्रतियोगिता परीक्षा के संबंध में उपरोक्त समय अनुमति एवं परीक्षा की तिथियाँ की सूचना यथासमय पृथक से आयोग की वेबसाइट, दैनिक समाचार पत्रों में प्रेस विज्ञप्ति तथा अभ्यर्थी को उनके द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में दिए गए मोबाइल नंबर पर एसएमएस तथा ईमेल द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट से ही डाउनलोड कर लें। आयोग द्वारा डाक के माध्यम से प्रवेश पत्र निर्गत नहीं किए जाएंगे। सो आगे बताते हैं आपको क्या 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 इसमें विभिन्न प्रकार जो पोस्टिस के बारे में। अभ्यर्थी आवेदन पत्र भरने से पूर्व विज्ञापित की सभी आवेदन व शर्तें तथा अन्य अंत में दिए गए निर्देशों को बालिमती अवश्य पढ़ लें। जो पहली पोस्ट है पदनाम चारा सहायक ग्रुप टू की पोस्ट है। इसमें कुल तीन वैकेंसी जारी की गई इस पोस्ट और इसमें आपको जो वेतन दिया जाएगा वो उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये आपको इसमें लेवल पाँच के पाँच के अंतर्गत दिया जाएगा। जो पद का स्वरूप रहेगा राजपत्र स्थायी अंशदायी पेंशनायुक्त आपको इसमें रहेगा, यानी कि आपको इसमें पेंशन भी दी जाएगी। जो शैक्षिक अर्हता इसमें एफ एम एस सी कृषि में आपके पास इसमें मांगी गई है, या फिर आपके पास फार्म प्रबंधक में तीन वर्ष के अनुभव के साथ बीएससी कृषि में होनी चाहिए। लिखित परीक्षा में समान अंक प्राप्त होने के पर आयु में श्रेष्ठ अभ्यर्थी को चयन सूचित में ऊपर रखा जाएगा, यानी कि अगर दो अभ्यर्थियों के सेम अंक आते हैं, इसमें सेम मार्क्स आते हैं, तो जिसकी आयु ज़्यादा उसे इसमें पहला स्थान दिया जाएगा। इसमें जो शैक्षिक योग्यता आपके पास एमएससी मांगी गई कृषि में, एग्रीकल्चर में आपके पास होनी चाहिए, या फिर फार्मेसी में आपके पास न्यूनतम तीन वर्ष का बीएससी कृषि होनी चाहिए, अनुभव होना चाहिए। सो, इसमें लिखित परीक्षा जो होगी आपकी चयन के लिए सौ अंकों के दो घंटे की एक वस्तुनिष्ठ प्रकार के objective type with multiple choice questions की एक परीक्षा करवाई जाएगी। सो, जिससे आपको पास करना अनिवार्य रहेगा, जिसके बाद आपका इसमें सीधा सिलेक्शन हो जाएगा। जो दूसरी पोस्ट है चारा सहायक ग्रुप तीन में आती है, इसमें भी कुल दो ही वैकेंसी जारी की गई हैं, दोनों की दोनों सामान्य जाति की हैं। सो इसमें आपको जो वेतन दिया जाएगा साढ़े पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये आपको इसमें दिया जाएगा, जो कि आगे भी आपका एक्सपीरियंस प्रमोशन के अकॉर्डिंग बढ़ता रहेगा। प्लस आपको इसमें अलाउंसेस भी दिए जाएंगे जो कि गवर्नमेंट द्वारा एम्प्लॉयज़ को मुहैया करवाए जाते हैं, जैसे कि dearness allowances, house rent allowances, transport allowances, medical allowances और भी बेसिक अलाउंसेस आपको इसमें दिए जाएंगे। सो जो आप ये इसमें आप जो पद का स्वरूप रहेगा पेंशनायुक्त रहेगा, आपको इसमें पेंशन भी दी जाएगी। इसमें जो शैक्षिक अर्हता इसमें मांगी गई है वह बीएससी होनी चाहिए कृषि में आपके पास, यानी कि एग्रीकल्चर में इसमें बीएससी मांगी गई है। जो इस अधिमान रहेगा आसपास इसमें लिखित परीक्षा में समान अंक प्राप्त होने पर जिसकी आयु में ज़्यादा है उसे इसमें शिष्टा ज़्यादा दी जाएगी। इसमें जो लिखित प्रतियोगिता परीक्षा होगी इसमें सौ अंकों की दो घंटे की एक objective type with multiple choice question आपके इसमें करवाई जाएगी परीक्षा, जिसका पाठ्यक्रम आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है, वो आप वहाँ पे आप जाके सीधा डाउनलोड उसे कर सकते हो।
दूसरी पोस्ट है जो खाद्य प्रसंस्करण शाखा वर्ग दो सहायक खाद्य निरीक्षक परीक्षण के अधिकारी की पोस्ट है। इसमें आप कुल एक ही वैकेंसी जारी की गई है। इसमें आपको वेतन जो दिया जाएगा वो उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये दिया जाएगा। लेवल पाँच के अंतर्गत जो आता है। इसमें शैक्षिक अर्हता बीएससी मांगी गई है आपके पास, कृषि में आपके पास होनी चाहिए, यानी कि एग्रीकल्चर में इसमें बीएससी मांगी गई है। इसमें आपकी जो चयन प्रक्रिया रहेगी इसमें सौ घंटे सौ अंकों के दो घंटे के objective type with multiple choice question आपकी लिखित परीक्षा करवाई जाएगी, जिसके उपरांत आपका इसमें सिलेक्शन होना है। सो आगे बढ़ते नेक्स्ट पोस्ट है जो वरिष्ठ दुग्ध निरीक्षक डेयरी विभाग की पोस्ट है। इसमें कुल एक तीन वैकेंसी जारी की गई हैं। इसमें आपको वेतन एक लाख बारह हज़ार रुपये जो कि लेवल छः के अंतर्गत आता है आपको इसमें दिया जाएगा। प्लस अलाउंसेस भी आपको इसमें दिए जाएंगे और जो आपको वेतन रहेगा जो आगे, जो कि आगे भी आपका एक्सपीरियंस प्रमोशंस के अकॉर्डिंग बढ़ता रहेगा। इसमें शैक्षिक अर्हता जो मांगी गई है वो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का प्रथम श्रेणी में भारतीय शाला डिप्लोमा या पशुपालन पशुपालन विषयों में विशेषज्ञता के साथ प्रथम श्रेणी में कृषि स्नातक या भारतीय दुग्ध डिप्लोमा या पशुपालन और दुग्ध विषयों में विशेषज्ञता के साथ कृषि स्नातक और दुग्ध सहकारी समितियों के उत्पादक और विकास क्रियाओं को संयोजित करने का या किसी मानक विदेशी भारतीय दुग्ध उत्पादक कारखानों में कार्य करने का कम से कम तीन वर्ष का अनुभव होना चाहिए। सो इसमें आपकी इसमें शैक्षिक योग्यता मांगी गई। इसमें आपकी जो लिखित परीक्षा रहेगी सौ अंकों के दो घंटे की OBC objective type with multiple choice question आपकी इसमें करवाई जाएगी, जिसका पाठ्यक्रम आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। नेक्स्ट पोस्ट है जो सहायक कृषि अधिकारी की पोस्ट है। इसमें आपकी जो वेतन दिया जाएगा वो साढ़े पच्चीस से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये जो कि लेवल चार के अंतर्गत आता, आता है वो आपको इसमें दिया जाएगा, जो कि आगे भी आपके एक्सपीरियंस प्रमोशन के अकॉर्डिंग बढ़ता रहेगा। सो जो इसमें शैक्षिक अर्हता किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में कृषि में स्नातक आपके इसमें होने चाहिए, यानी कि कृषि में बीएससी आपकी इसमें एग्रीकल्चर मांगी गई है, जो कि आगे आपकी किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी द्वारा पास होनी चाहिए। इसमें आपकी जो चयन प्रक्रिया रहेगी, इसमें चयन प्रक्रिया के लिए सौ अंकों की दो घंटे की objective type with multiple choice question परीक्षा आपकी इसमें करवाई जाएगी, जिसका पाठ्यक्रम आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया गया है। जो नेक्स्ट पोस्ट है जो उद्यान विकास शाखा के पोस्ट है, इसमें सहायक विकास अधिकारी की पोस्ट है। इसमें कुल छब्बीस वैकेंसी इस पोस्ट पे जारी की गई। इसमें आपको वेतन उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये जो कि लेवल पाँच के अंतर्गत आता है वो आपको इसमें दिया जाएगा। इसमें जो पद का स्वरूप रहेगा पेंशन युक्त रहेगा, आपको इसमें पेंशन भी दी जाएगी, अस्थायी रूप से रहेगा ये। इसमें शैक्षिक अर्हता किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय द्वारा बीएससी होनी चाहिए जो कि कृषि में आपके पास होनी चाहिए, या फिर जीव विज्ञान समूह में उपाधि धारक सो कृषि में आपकी इसमें बीएससी मांगी गई एग्रीकल्चर में। इसमें आपकी जो चयन के लिए, चयन के लिए सौ अंकों की दो घंटे की एक objective type with multiple choice question परीक्षा आपकी इसमें करवाई जाएगी, जिसके उपरांत आपका इसमें सिलेक्शन हो जाना है, जिसका पाठ्यक्रम आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट है जो सहायक मशरूम विकास अधिकारी की पोस्ट है। सो इसमें कुल दो ही वैकेंसी जारी की गई हैं, तीन वैकेंसी जारी की गई हैं। इसमें आपको वेतन उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये आपको इसमें दिया जाएगा, जो कि लेवल पाँच के अंतर्गत आता है। इसमें भी आपके जो पद का स्वरूप रहेगा पेंशन युक्त पद रहेगा स्थायी रूप से। सो आपको इसमें पेंशन भी दी जाएगी। शैक्षिक अर्हता इसमें किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय द्वारा संस्थान में बीएससी agriculture सॉरी बीएससी जीव विज्ञान समूह में आपके पास बीएससी होनी चाहिए या फिर बीएससी कृषि में वो होनी चाहिए। इन दोनों में से कोई एक आपके पास बीएससी होनी चाहिए। सो जिसके इसमें आपका लिखित परीक्षा रहेगी, सेम ही आपकी सौ अंकों के दो घंटे की लिखित परीक्षा होगी, जिसे पास करना ही इसमें अनिवार्य होगा। जिसके पास करने के बाद आपका इसमें सीधा मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा, जिसके उपरांत आपको इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। जिसका पाठ्यक्रम जो रहेगा इस परीक्षा का आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। सो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट है जो सहायक पौध सुरक्षा अधिकारी की पोस्ट है। इसमें आपको वेतन उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये आपको इसमें दिया जाएगा, जो कि लेवल पाँच के अंतर्गत आता है। इसमें आपकी जो शैक्षिक अर्हता मांगी गई किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में संस्थान द्वारा बीएससी होनी चाहिए, जो कि जीव विज्ञान समूह में होनी चाहिए या फिर बीएससी कृषि में होनी चाहिए। सो इसमें आपके पास जो मधु विकास निरीक्षक के पद के लिए इसमें जो शैक्षिक योग्यता है तो वो आपके पास मधुमक्खी पालन में प्रशिक्षण के साथ बीएससी जीव विज्ञान या बीएससी कृषि में आपके पास होनी चाहिए। सो इसमें आपकी जो लिखित परीक्षा प्रतियोगिता परीक्षा के पद के अनुसार जो पाठ्यक्रम रहेगा, सौ अंकों के दो घंटे की एक लिखित परीक्षा आपकी करवाई जाएगी। Objective type with multiple choice question होंगे, जिसमें जिसका पाठ्यक्रम आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया गया है।
सो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट के एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की ओर, जो कि है सहायक परीक्षण अधिकारी उद्यान विज्ञान उद्यान विज्ञान में। इसमें आपको वेतन उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये आपको इसमें लेवल पाँच के अंतर्गत जो वेतन आता है वो आपको इसमें दिया जाएगा। इसमें कुल तीन ही वैकेंसी इस पोस्ट पे जारी की गई हैं और इसमें जो शैक्षिक योग्यता रहेगी वो पद का जो स्वरूप रहेगा, राज्यपत्र स्थायी अस्थायी पेंशन युक्त, यानी कि ये परमानेंट जॉब है और आपकी इसमें पेंशन युक्त रहेगी, आपको इसमें पेंशन मुहैया करवाई जाएगी। इसमें जो शैक्षिक अर्हता इसमें मांगी गई किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में संस्थान में बीएससी कृषि या बीएससी जीव विज्ञान समूह में उपाधि धारक, यानी कि इसमें किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय द्वारा, किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी द्वारा इसमें ग्रेजुएशन मांगी गई है, वो कि बीएससी एग्रीकल्चर में या फिर बीएससी जीव विज्ञान समूह में होनी चाहिए। इन दोनों में से किसी एक में आपके पास होनी चाहिए। इसमें लिखित प्रतियोगिता परीक्षा के पद है तो पद के अनुसार पाठ्यक्रम जो इसमें रहेगा सौ अंकों के दो घंटे की एक objective type with multiple choice question लिखित परीक्षा करवाई जाएगी। सो जिसका कि सिलेबस आपको आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करवाया गया है। आगे बढ़ता है नेक्स्ट पोस्ट है जो सहायक परीक्षण अधिकारी वनस्पति विज्ञान में, इसमें कुल तीन वैकेंसी इस पोस्ट पर जारी की गई हैं। इसमें वेतन आपको उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये आपको इसमें दिया जाएगा, प्लस अलाउंसेस भी दिए जाएंगे और जो आपका वेतन है अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस प्रमोशंस के आगे भी आपका बढ़ता रहेगा। लेवल पाँच के अंतर्गत जो आता है वो आपको स्टार्टिंग इसमें दिया जाएगा। पद का स्वरूप जो रहेगा राजपत्र स्थायी अंशदायी पेंशन युक्त रहेगा, आपको इसमें पेंशन मुहैया करवाई जाएगी। शैक्षिक अर्हता इसमें रहेगी किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में या संस्थान में बीएससी जीव विज्ञान समूह या बीएससी कृषि, यानी कि इसमें भी आपकी बीएससी मांगी गई या फिर आपकी बीएससी जीव विज्ञान समूह में होनी चाहिए या फिर बीएससी कृषि में या बीएससी एग्रीकल्चर में होनी चाहिए, इन दोनों में से कोई एक होनी चाहिए। इसमें आपकी लिखित परीक्षा में समान अंक प्राप्त होने पर आयु में श्रेष्ठ अभ्यर्थियों को चयन सूची में ऊपर रखा जाएगा। जो अगर मान लीजिए दो अभ्यर्थी सेम अंक आते हैं, इनके सेम मार्क्स ऑब्टेन करते हैं, तो जिसकी आयु ज़्यादा होगी उसमें इसमें ज़्यादा महत्व उसमें इसमें दी जाएगी। लिखित प्रतियोगिता परीक्षा है तो पद के अनुसार पाठ्यक्रम जो आपका रहेगा, चयन के लिए सौ अंकों की दो घंटे की एक वस्तुनिष्ठ प्रकार का objective type with multiple choice question लिखित परीक्षा करवाई जाएगी, जिसका पाठ्यक्रम आपको आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करवाया गया है। आगे बढ़ता है नेक्स्ट पोस्ट है जो
कि पदनाम मशरूम प्रवेशक की पोस्ट है। इसमें कुल चार वैकेंसी इस पोस्ट पे जारी की गई। इसमें आपको वेतन जो दिया जाएगा साढ़े पच्चीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये लेवल चार के अंतर्गत जो आता है इसमें आपको दिया जाएगा, प्लस अलाउंसेस भी दिए जाएंगे जो कि गवर्नमेंट द्वारा एम्प्लॉयज़ को मुहैया करवाए जाते हैं। पद का स्वरूप रहेगा जो राजपत्र स्थायी अंशदायी पेंशन युक्त आपका पद का स्वरूप रहेगा, आपको इसमें पेंशन मुहैया करवाई जाएगी। इसमें जो शैक्षिक अर्हता रहेगी किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान में बीएससी वनस्पति विज्ञान समूह या बीएससी कृषि वनस्पति कवक विज्ञान में उपाधि धारक, यानी कि इसमें जो शैक्षिक योग्यता मांगी गई है वो आपके पास बीएससी मांगी गई है, वो आपके पास बीएससी एग्रीकल्चर में होनी चाहिए या फिर कवक विज्ञान में होनी चाहिए या फिर बीएससी वनस्पति विज्ञान में होनी चाहिए। इन दोनों में से किसी एक में आपके पास बीएससी होनी चाहिए। लिखित प्रतियोगिता परीक्षा है तो पद के अनुसार आपका इसमें चयन के लिए सौ अंकों के दो घंटे के एक वस्तुनिष्ठ प्रकार को objective type with multiple choice question की एक लिखित परीक्षा करवाई जाएगी, जिसका कि पाठ्यक्रम आयोग की वेबसाइट पर जारी किया गया है। सो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की वैकेंसी की ओर, जो कि
प्रयोगशाला सहायक वनस्पति विज्ञान की पोस्ट है। इसमें कुल चार वैकेंसी जारी की गई। इसमें आपको वेतन साढ़े पच्चीस से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये आपको इसमें स्टार्टिंग वेतन दिया जाएगा, जो कि लेवल चार के अंतर्गत आता है। इसमें भी आपकी जो पद का स्वरूप रहेगा राजपत्र पद रहेगा, पेंशन युक्त रहेगा। इसमें आपकी शैक्षिक अर्हता किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान में बीएससी वनस्पति विज्ञान समूह या बीएससी कृषि वनस्पति कवक विज्ञान या उपाधि धारक, यानी कि आपकी इसमें बीएससी मांगी गई, बीएससी एग्रीकल्चर में होनी चाहिए या फिर बीएससी आपकी वनस्पति विज्ञान में होनी चाहिए। इन दोनों में से कोई सी एक में आपके पास बीएससी होनी चाहिए। और लिखित परीक्षा के समान अंक प्राप्त होने पर आयु में शिष्ट है जो अभ्यर्थियों की इसमें इसमें ज़्यादा चयन में ऊपर रखा जाएगा। लिखित प्रतियोगिता परीक्षा के अनुसार आपकी इसमें सौ अंकों की दो घंटे की एक objective type with multiple choice question परीक्षा आपकी करवाई जाएगी, जिसका पाठ्यक्रम आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करवाया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पोस्ट है जो औद्योगिक विकास शाखा प्रवेशक की पोस्ट पर है। इसमें कुल एक सौ इक्यासी वैकेंसी इस पोस्ट पर जारी की गई हैं। इसमें वेतन साढ़े पच्चीस से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये आपको इसमें दिया जाएगा और इसमें आपको लेवल चार के अंतर्गत दिया जाएगा। और इसमें आपकी जो शैक्षिक अर्हता बीएससी जीव विज्ञान या फिर बीएससी कृषि, बीएससी उद्यान, इन तीनों में से किसी एक में आपके पास बीएससी होनी चाहिए। इसमें अधिमान लिखित परीक्षा में समान अंक प्राप्त होने पर आयु में शिष्ट अभ्यर्थी को चयन सूची में ऊपर रखा जाएगा। इसमें जो लिखित प्रतियोगिता परीक्षा है तो पाद्य के अनुसार पाठ्यक्रम जो रहेगा वो आपका इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध करवाया गया है। इसमें आपकी सौ अंकों के दो घंटे की एक objective type objective type with multiple choice question परीक्षा करवाई जाएगी।
सो, इसमें जो लिखित परीक्षा के लिए इसमें जो आरक्षण रहेगा सामान्य एवं ओबीसी श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए इसमें 45 प्रतिशत तथा अंक लाने इसमें अनिवार्य हो गए तथा अनुसूचित जनजाति श्रेणी के अभ्यर्थियों को इसमें 35 प्रतिशत अंक इसमें लाने इसमें अनिवार्य हो गए, यानी कि इसमें एस सी एस टी अभ्यर्थियों के लिए इसमें 10 परसेंट की अंकों में छूट दी गई है। इसमें आपके लिखित परीक्षा प्रश्न पर मूल्यांकन में प्रत्येक सही उत्तर का एक अंक का व प्रत्येक गलत उत्तर है तो वन स्लैश फोर अंक ऋणात्मक अंक दिए जाएंगे। तो अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा के प्रश्न बुकलेट परीक्षा के पश्चात अपने साथ ले जाने की अनुमति दी जाएगी। इसमें जो आयु सीमा रहेगी वो आपकी इसमें आयु सीमा है तो वो आपके पास 21 से 43 साल तक के अभ्यर्थी इस पोस्ट की विभिन्न पोस्टेज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आयु में काफ़ी छूट दी गई है। आई इक्कीस से तैंतालीस साल तक के अभ्यर्थी भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो राष्ट्रीयता है तो भारत का नागरिक होना इसमें अनिवार्य है। अगर आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से बिलोंग करते हो, किसी भी स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हो तो आप इस इन पोस्टेज के लिए अप्लाई कर सकते हो। हालांकि आरक्षण है जो जो कि उत्तराखंड के मूल निवासी जो अभ्यर्थी उत्तराखंड के रहने वाले हैं उसी उन्हीं को इसमें आरक्षण दिया जाएगा। वैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, आप इसके इसमें आपको इसमें जनरल के लिए आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, यानी कि सामान्य जाति के लिए। सो ऑनलाइन आवेदन किए जाने हैं तो प्रक्रिया आपको इसको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आवेदन करना है जो कि है W W W dot U S S C dot U K dot gov dot in पर जाके आपको इसके लिए आवेदन करना है, जो कि हम आपको आगे विस्तारपूर्वक बताएंगे कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। आवेदन करने से पहले आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके वन टाइम रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल आपको इसमें अपना बनाना होगा, जिसका कि ओ टी आर लिंक होगा, जिसके जरिए आप इसमें आवेदन कर सकते हो। इसमें आपको परीक्षा शुल्क रहेगा, आपको net banking, debit card, credit card या सी एस सी केंद्र के द्वारा आप इसमें परीक्षा शुल्क जमा कर सकते हो। जो परीक्षा शुल्क रहेगा वो अनरक्षित सामान्य उत्तराखंड अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी अगर हैं तो उन्हें तीन सौ रुपये इसमें मात्र देने होंगे।
एक पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो, अगर आप एक से ज़्यादा इनके लिए अप्लाई कर रहे हो, इसी में एक दो पोस्टेज के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको इसमें फ़ीस भी एक पोस्टेज के लिए आपको अलग अलग लगेगी दोनों पोस्टेज के लिए, और उसमें आपको अप्लाई भी अलग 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 ही करना होगा दोनों पोस्टेज के लिए। और अगर आप उत्तराखंड के अनुसूचित जाति, उत्तराखंड अनुसूचित जनजाति सॉरी आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग से बिलोंग करते हो तो आपको इसमें डेढ़ सौ रुपया मात्र देने होंगे। अगर आप उत्तराखंड के दिव्यांग अभ्यर्थी हैं तो आपको इसमें डेढ़ सौ रुपये मात्र देने होंगे। तो चलिए दोस्तों आगे आपको बताते हैं कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। तो दोनों ही लिंक हमने अपने इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का भी और साथ ही एडवर्टाइजमेंट का विज्ञापन का, जो कि हमने आपको अभी दिखाया। अगर आप एडवर्टाइजमेंट वाले लिंक पे लिंक पे क्लिक करोगे तो वो लिंक आपको सीधे इनके ऑफिशियल वेबसाइट के न्यूज़ पोर्टल पर ले जाएगा, जहां पे आप जाके डायरेक्टली एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर लोगे, जो कि डाउनलोड करके विस्तारपूर्वक देख के समझ के फिर आपको इसके लिए आवेदन करना है। और साथ ही हमने इनका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का भी लिंक अपने इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। जैसे आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के लिंक पे क्लिक करोगे तो वो लिंक आपको सीधा इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाएगा, इनके ऑनलाइन पोर्टल पर, जहाँ पे आप जाके डायरेक्टली पहले अपना रजिस्ट्रेशन कर लोगे, फिर आप इन online application form fill up कर सकते हो। तो आशा करते हैं दोस्तों आज की वीडियो आप सभी को बढ़िया लगी होगी। तो जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए आए हों, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, साथ ही उसका बेल आइकन ज़रूर दबा दें, ताकि जो भी हम अपने चैनल पर नई गवर्नमेंट वैकेंसी लेकर आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए।